Hello friends, web technical tips में आपका स्वागत है। मैं आपका होस्ट एंड दोस्त वीरेंद्र जायसवाल। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसे free SEO tool के बारे में बताने वाला हूं जिसकी हेल्प से आप अपनी वेबसाइट का ऑडिट खुद कर सकते हैं, अपनी वेबसाइट को खुद एनालिसिस कर सकते हैं, उसके backlinks के बारे में, उसकी keywords के बारे में, उसमें आने वाले traffic के बारे में सारी चीज़ें फ्री में अपने आप चेक कर सकते हैं। आपको यहाँ पे किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी वेबसाइट को खुद सब कुछ मॉनिटर कर सकते हैं। आपको किसी और के ऊपर डिपेंड होने की कोई ज़रूरत नहीं है। इवन आपकी वेबसाइट के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, कुछ इश्यूज आते हैं, तो वो क्या इशू है और उनको कैसे फिक्स किया जाता है वो भी इस टूल की हेल्प से आपको मिल जाएगा। और ये छोटा मोटा टूल नहीं है, ये बहुत ही पुराना टूल है जो कि अभी तक प्रीमियम था, मगर उस कंपनी ने यहाँ पे इसमें कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो फ्री कर दिए हैं, जिसकी हेल्प से site owner जिनकी अपनी खुद की साइट है वो अपनी साइट को वहाँ पे वेरीफाई करके अपनी साइट का ऑडिट कर सकते हैं और उसकी सारी चीज़ें एक एक करके चेक कर सकते हैं, चाहे वो backlinks हो, चाहे वो traffic किससे आ रहा है, या फिर साइट में कोई प्रॉब्लम है, या फिर साइट का जो भी आपका स्कोर है, जो भी आपकी साइट की हेल्थ है, वहाँ पे आपको ए टू जेड सब कुछ चीज़ें क्लियर हो सकती हैं। आपको किसी दूसरे बंदे के ऊपर डिपेंडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। इस पूरी वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ वो टूल कौन सा है, कैसे यूज़ करना है और क्या क्या उसमें फीचर्स आपको फ्री में मिलते हैं। ये सब चीज़ें तो मैं वीडियो में जाके आपको डिटेल में बताऊंगा ही, मगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर देना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। चलते हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे, वहां पे मैं आपको चल के बताता हूँ कौन सा टूल है, कैसे उसको यूज़ करना है और आप कैसे उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। सो फ्रेंड, जैसे कि हम अपने यहाँ पे डेस्कटॉप स्क्रीन के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले गूगल पे आना है। गूगल पे आने के बाद आपको यहाँ पे H R E F web master tool search करना है। यहाँ पे आने के बाद जो पहला लिंक आएगा इस पे आपको क्लिक करना है। H R F dot com का web master tool है ये। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरह से एक पेज ओपन होगा जहाँ लिखा होगा H R E F web master tool. यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है improve your website S E O performance and get more traffic from search, free for website owners. ये website owner जिनकी अपनी खुद की वेबसाइट है, क्योंकि यहाँ पे ये एक वेरिफिकेशन करवाएंगे तो जिसके पास सर्च कंसोल का अथॉरिटी होगी, जिसके पास सर्च कंसोल्स के राइट होंगे, वही यहाँ पे वेरीफाई कर सकता है और अपनी साइट को पूरा अच्छे से ऑडिट करके उसको एनालिस कर सकता है। तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो एक वीडियो इन्होंने बना रखी है जहाँ पे इन्होंने डेमो दे रखा है, बट मैं सब कुछ वीडियो में कवर करने वाला हूँ। फिर भी अगर आपको देखनी हो तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। नीचे आप यहाँ पे आएंगे, साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है why sign up for H R F web master tool. First of all यहाँ पे मॉनिटर कर सकते हो अपनी SEO health को, उसके बाद यहाँ पे अपने backlinks को आप चेक कर सकते हो और keywords को यहाँ पे देख सकते हो। See keyword that bring your traffic, आपकी वेबसाइट पे traffic कौन कौन से कीवर्ड से आ रहे हैं, उससे रिलेटेड और भी keywords को आप यूज़ करके और भी आर्टिकल्स लिख के अपनी वेबसाइट के अंदर और traffic आप ला सकते हो।
और यहाँ पे साफ साफ इन्होंने मेंशन कर रखा है filling the gap of Google search console. ये इनका H R E F web master tool है और ये गूगल सर्च कंसोल जो कि गूगल web master tool था पहले, उसको सर्च कंसोल में कन्वर्ट कर दिया था। और इसमें और इनमें क्या फ़र्क है यहाँ पे साफ साफ इन्होंने एक एक चीज़ मेंशन कर रखी है। और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ एफ ए क्यूज़ हैं और यहाँ पे नीचे साइन अप का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप सिंपल गूगल से, फेसबुक से कर सकते हैं या फिर अपनी ईमेल आईडी डाल के भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टिक करना है और साइन अप करना है विद गूगल, क्योंकि यहाँ पे आपको अपने web master tool की परमिशन इनसे ये मांगेंगे और आपको वो देनी होगी। अब यहाँ पे एक नेक्स्ट स्क्रीन आएगी, यहाँ पे लिखा है complete your account, where did you learn about H R E F. आप यहाँ पे गूगल लिख सकते हैं या फिर जिससे भी आपको ये रेफरेंस मिला है उसका नाम यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। Receive product update, receive new articles from H R F blog, ये आप कर लें तो अच्छा ही है, कुछ ना कुछ नए आपको अपडेट्स आते रहेंगे, आप भी मार्केट की ट्रेंड से अवेयर रहेंगे और जो भी मार्केट में न्यू चीज़ आ रही है वो आप तक पहुंचती रहेगी। कंटिन्यू पे आपको करना है क्लिक। कंटिन्यू पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये एक स्क्रीन यहाँ पे आ जाएगी आपके सामने। यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट को ऐड कर सकते हैं। ऐड प्रोजेक्ट पे आपको करना है क्लिक और यहाँ पे अब ये पूछ रहा है आपसे गूगल सर्च कंसोल से आप इंपोर्ट करवाएंगे या फिर मैनुअल करेंगे, तो यहाँ पे इंपोर्ट वाला ऑप्शन ही आपको सेलेक्ट करना है और अपना वो अकाउंट सेलेक्ट करना है जिसमें आपका गूगल सर्च कंसोल आपने ऐड कर रखा है अपनी उस वेबसाइट का। यहाँ पे आपको परमिशन देनी है, अलाउ करना है इसको। जैसे ही आप वहाँ पे परमिशन दे देंगे उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है और नीचे यहाँ पे इसको अलाउ करना है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरी जितनी वेबसाइट वहाँ पे लिस्ट थी उसने सारी दिखा दी है। तो मुझे मेरी इस वेबसाइट का ही खाली डेटा यहाँ पे ऑडिट करना है, उसको एनालिस्ट करना है और उसकी जितने backlinks हैं या फिर keywords हैं वो मुझे चेक करने हैं। तो मुझे इस पर क्लिक करना है और साथ में यहाँ पे स्टार्ट फर्स्ट ऑडिट नाउ, जैसे ही इस पर मैं इंपोर्ट करूँगा यहाँ पे ऑडिट करना स्टार्ट कर देगा। वीकली शेड्यूल अगर आपको चाहिए तो इसको टिक रखना है और क्रॉल एक्सटर्नल लिंक्स भी करने हैं तो इसको आपको यहाँ पे टिक करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको इंपोर्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे साफ साफ सारा दिखा देगा कि मेरी वेबसाइट का क्या डोमेन स्कोर है, referring domain, backlink, organic traffic, organic keyword, सारी चीज़ें यहाँ पे डिटेल में दिखा देगा। अब मुझे इसको और डीप में जानना है तो मुझे इसके लिए यहाँ पे मेरी वेबसाइट के ऊपर यहाँ पे मुझे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही मैं यहाँ पे आऊँगा मुझे मेरी वेबसाइट का जो भी डिटेल्स है वो यहाँ पे सारी शो कर देगा। मेरा रैंक क्या है, यूआरएल रेटिंग क्या है, डोमेन रेटिंग क्या है, बैकलिंक क्या है, रेफरिंग डोमेन क्या है, ऑर्गेनिक कीवर्ड क्या है, ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे ये शो कर देगा। इस हिसाब से मैं जो कि चीज़ें पहले पेड हुआ करती थी वो सारी की सारी चीज़ यहाँ पे मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करी जा रही है H R E F tool के द्वारा। यहाँ पे आप सब कुछ चीज़ें चेक कर सकते हैं, आपके कौन से नए बैकलिंक बन रहे हैं, कौन से ब्रोकन हो रहे हैं, कौन से यहाँ पे आपके जो ऑर्गेनिक keywords काम कर रहे हैं, किन किन keywords पे आप काम कर रहे हो, कौन से आपके रेफरिंग डोमेन हैं। सो फ्रेंड्स, ये आपका मेन डैशबोर्ड है। यहाँ पे आके आप अपनी वेबसाइट की सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं जो कि पहले पेड हुआ करती थी, पेड टूल के अंदर हुआ करती थी, अब वो फ्री ऑफ कॉस्ट हो गई है। जिस भी साइट की, जिस जो भी इस साइट का ओनर है वो वेरीफाई करके अपनी वेबसाइट का ऑडिट खुद कर सकता है कि उसकी वेबसाइट की डोमेन की रेटिंग क्या है, यूआरएल की रेटिंग क्या है, कितने backlinks बने, कितने डू फॉलो बैकलिंक है, कितने नो फॉलो बैकलिंक हैं, रेफरिंग डोमेन कितने हैं, ऑर्गेनिक कीवर्ड कितना है, traffic कहाँ कहाँ से आता है, एक एक चीज़ यहाँ पे आके वो चेक कर सकता है। अगर आपको ये टूल यूज़ करना नहीं आता, आपने पहले कभी नहीं यूज़ किया हुआ, फर्स्ट टाइम इसके बारे में सुन रहे हैं, तो मैं आई बटन में एक वीडियो दे दूंगा, वो वीडियो आप देख लेना। उस वीडियो में मैंने Ahrefs tool को कैसे यूज़ करता है उसके बारे में भी बताया हुआ है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और जान सकते हैं कि इस टूल को कैसे यूज़ करके आप अपनी वेबसाइट की परफॉर्मेंस ठीक कर सकते हैं, उसकी स्कोर ठीक कर सकते हैं, उसमें traffic ला सकते हैं, आप कीवर्ड के आइडियाज़ निकाल सकते हैं। तो कुछ चीज़ें यहाँ पे पेड भी हैं, मगर ये सब चीज़ें फ्री बता रहा हूँ जो कि आपको इस टूल में मिलने वाली हैं। यहाँ पे आके आप अपने साइट एक्सप्लोरर कर सकते हैं और साइट का ऑडिट कर सकते हैं। बाकी keyword explorer, rank tracker, content explorer ये पेड में ही इनके आता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आ, मैं अगर ऑर्गेनिक यहाँ backlinks चेक करने की अगर सोचूं कि मेरे बैकलिंक कहाँ कहाँ से बने, मेरे को सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे मेरे सारे बैकलिंक लिस्ट आ जाएगी जहाँ जहाँ से मेरे बैकलिंक बने हुए हैं मेरी वेबसाइट के। उसके बाद मैं चाहूँ मेरे keywords चेक करना चाहता हूँ कि मेरे कौन कौन से मेन कीवर्ड है जहाँ से मेरे को traffic मिल रहा है, तो मैं यहाँ पे आके चेक कर सकता हूँ मेरे सारे keywords पे और मैं और इनसे रिलेटेड कीवर्ड पे काम करके अपनी वेबसाइट के ऊपर traffic ला सकता हूँ। सो फ्रेंड्स, अगर इसी तरीके से मैं चाहता हूँ अपनी साइट का ऑडिट करना, अगर मैं इसी तरीके से अपनी साइट का ऑडिट करना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे सिंपल क्या करना है, मेरे डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद मुझे सिंपल यहाँ पे आना है मेरे क्रॉलिंग वाले सेक्शन पे, क्योंकि अभी क्रॉल हो रहा है, यहाँ पे Health Score, क्रॉलिंग ये सब आ रहा है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे ओवरव्यू, ओवरव्यू पे आप, आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको आपकी साइट का Health Score मिल जाएगा जो कि अभी 69 है, फेयर है। मैं इसमें जितने भी इशू ये मुझे बताएगा उसको रिजॉल्व करूँगा, क्योंकि मैंने अभी इसमें कुछ नहीं किया, बिल्कुल फ्रेश आपके सामने ही कर रहा हूँ, ताकि आप लोग भी जब करें तो आपको पता चले। मैं चाहता तो ये सब कुछ फिक्स करके फिर आपको दिखा सकता था, मगर मैं बिल्कुल स्टार्ट से आपको दिखाना चाहता हूँ कि जब आप फ्रेश करेंगे तो आपके सामने क्या क्या चीज़ें आएंगी और उनको फिक्स करना हो तो आप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये ओवरव्यू में अगर मैं आऊँ तो भी हेल्थ मेरा 68 दिखा रहा है, जिसमें नीचे कुछ वो टॉप इश्यूज मुझे दिखा रहा है, इमेज ब्रोक है या फिर ऑर्फा पेज है, मेटा डिस्क्रिप्शन टैग मिसिंग और empty, H T T P S page internal link to H T T P, redirect page has no incoming internal links. तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मुझे ये बता रहा है और उसको रिजॉल्व कैसे करना है उसके बारे में भी यहाँ मुझे बताएगा। यहाँ मैं क्लिक करूँगा, इशू बताया उसने मुझे, how to fix review all the broken image reported and repeat, review all the broken images reported and replace, fix और remove links this image on your pages. तो मुझे यहाँ पे बता भी रहा है कि मुझे किस तरह से अपनी प्रॉब्लम को फिक्स करना है। जितने भी यहाँ पे एरर आ रहे हैं उनके बारे में सारी यहाँ पे मुझे फिक्स कैसे किया जाता है वो भी चीज़ें मुझे यहाँ पे बताई जा रही हैं। सो फ्रेंड्स, इस टूल की हेल्प से आप अपनी पूरी वेबसाइट को खुद ऑडिट कर सकते हो। आपको पता चल जाएगा कि आपकी वेबसाइट की करंट पोजीशन क्या है, उसका Health Score क्या है, उसके कौन-कौन से कीवर्ड काम कर रहे हैं, कौन-कौन से पेज रैंक कर रहे हैं, कौन से कीवर्ड से ज़्यादा traffic आ रहा है, कितने बैकलिंक बने, कितने डू फॉलो बैकलिंक है, कितने नो फॉलो बैकलिंक है। आपको किसी दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे सब कुछ अपने आप से कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप अपनी भी कर सकते हैं। अगर किसी क्लाइंट के लिए काम करते हैं तो अपने क्लाइंट के भी सर्विसेज को आप, क्लाइंट की वेबसाइट को भी अच्छे से ऑडिट वगैरह कर सकते हैं और उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। आपका यहाँ पे जितने भी साइट्स के अंदर इशू होते हैं उसको कैसे फिक्स करना है वो भी आपको ये टूल खुद बताता है, जो कि सर्च कंसोल में आपको डिटेल में नहीं बताया जाता है। अभी जस्ट मैंने आपके सामने ही इसको डाला है तो अभी ये क्रॉल हो रहा है। जैसे ये पूरा क्रॉल हो जाएगा उसके बाद मुझे पूरा डिटेल में बता देगा कि क्या-क्या इशू हैं, मुझे किस-किस एरिया में काम करना है, कैसे इसको रिजॉल्व करना है। तो मैं ज़रूर उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा कि इसमें जो प्रॉब्लम्स आती हैं उन प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है, ताकि आपको अगर वो प्रॉब्लम हो तो आप भी उसको ठीक कर सको। सो फ्रेंड्स, यही था एच आर एफ का web master tool जो उन्होंने फ्री कर दिया है सबके लिए, जहां पे आके आप अपनी वेबसाइट का ऑडिट कर सकते हैं, अपने क्लाइंट की वेबसाइट का ऑडिट कर सकते हैं, एक एक चीज़ चेक कर सकते हैं, Health Score देख सकते हैं, उसमें कुछ कमी है तो उसको इंप्रूव कर सकते हैं, keywords कैसे काम कर रहे हैं, कौन से रैंक कर रहे हैं, कहाँ से traffic आ रहा है, बैकलिंक कौन से बने हुए हैं, कहाँ कहाँ से बने हुए हैं, नो डू फॉलो बैकलिंक है, नो फॉलो बैकलिंक है, कितना बैलेंस बना हुआ है आपकी वेबसाइट के अंदर backlinks का, सारी चीज़ें आप अपने आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि इसी तरह की वीडियो फ्यूचर में भी आप लोगों तक पहुंचती रहे। मैं डेफिनेटली एक वीडियो जरूर बनाऊंगा जहां पे मैं जितने भी इश्यूज मुझे मिलते हैं मेरी वेबसाइट के उनको रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा और आपको बताऊंगा कि प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है। मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।